हेलो गाइज वेल्कम बैक टू आर चैनल और आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ आज हम आपको ब्लू सेंस और इको सेंस जो कि महिंद्रा के फीचर्ज है उसके बारे में बताएंगे दों आपको सबसे पहले अपने एक अप्स्ट्र में जाना है वहां जाके करना है में ब्ल्यू सेंस लियो पहुं GUY तो वहां पर आपको भूथ सार एक जिसमें से आपको महींद्रा घ्र के लिए ब्ल्यू सेंस सेलेक करके ओपन करना है येस यह आपको दिख रहा है महिंद्रा थार के लिए अलग से ब्लू सेंस है जो आपको इंस्टॉल करना है वो इंस्टॉल हो जाए उसके बाद यह आपको ओपन दिस येस तो आप फिर ब्लू सेंस ओपन कर सकते हो मेक शूर आपका जो फोन है वो इंफोटेंमेंट सिस्टम के साथ ब्लूटूट कनेक्टिविटी के साथ कनेक्टेड होना चाहिए यह, आप देख सकते हो जाइसे मैंने अप्लिकेशन ओपन क्या और ब्लूटूथ के साथ कनेक्टेड है तो मुझे बहुत सारे ओप्शंस यहां पर दिखा रहा है पहले तो मुझे वालिऊम का दिखा रहा है फिर मेरा USB connected है वो दिखा रहा है मेरी average fuel economy दिखा रहा है फिर जैसे मैं swipe up करता हूँ तो उसमें बहुत सारे options आता है जो login है vehicle information है audio control है warnings emergency assist वगेरा वगेरा इसमें basically मैं आपको बता दू इसमें जो login credentials रहेंगे वो महिंद्रा आपको provide करेगा और इसमें जैसे आप देख सकते हो आपके fuel economy दिखाएगा और जो आपके थार में diesel है वो diesel के हिसाब से कितने km आपके थार चल सकती है वो भी यहाँ पे आपको दिखाएगा फिर इसमें एक option रहता है जो है with you हमेशा जो basically महिंद्रा का खुद का अपना feature है और यह with you हमेशा के लिए आपको अलग से एक application डाउनलोड करना पड़ता है वो है with you हमेशा फिर आपका जो भी registered mobile number है जो महिंद्रा के साथ invoice में आपने दिया हुआ है उससे आप login कर सकते हो login करने के बाद आपको यहाँ पे आपने जो delivery ली होगी पहली service करवाई होगी आपकी next service कब है वो सारे options इतर आपको दिखाएगा for example जैसे यह service cost है हम मैं इस पे क्लिक करता हूँ thousand kilometers की service पे जैसे कोई भी charge नहीं है पहली तीन service महींद्रा free provide करता है तो उसमें कोई chargeable आपको यहाँ पे दिखेगा नहीं जैसे मैं इसमें 20,000 kilometers डालूँगा तो वो paid service में आ जाएगा तो महींद्रा के जो minimum paid service के charges है वो आपके service cost में यहाँ पे इंतियूर होके आपको amount आ जाएगा जिससे आपको roughly idea आ जाएगा कि आपका जो 20,000 kilometers का service है वो आपको approximately यह charges में पढ़ेगा depends आप कितने kilometers select करते हो मैं 30,000 select करता हूँ, 40,000 select करता हूँ तो उसमें roughly मुझे 7,000 का उसने budget दिया है फिर इसमें option रहता है shield warranty जो की one year की warranty महिंद्रा आपको free देता है उसके बाद अगर आपको purchase करना है तो वो इदर आपको option भी देगा shield purchase from आप second year की जैसे warranty enable करोगे तो आपको approximately इसका cost आ जाएगा फिर इसमें option रहता है roadside assistance roadside assistance one year के लिए महिंद्रा में free है one year के बाद अगर आपको roadside assistance purchase करना है तो आपको यहाँ पे option मिलेगा आपको यहाँ पे दिखेगा कि roadside assistance second year के लेना है second year के लेना है second और third दोनों years के लेना है जो भी आप option select करते हो उसके साब से आपको approximate cost आ जाएगा including GST फिर आप register करके buy कर सकते हो according to me यह 2021 रुपीज यह worth है roadside assistance के लिए इधर आपको दिखाएगा कि roadside assistance में क्या-क्या services covered होगी यह option भी बहुत ही बढ़िया रहता है जैसे कि आपको यहां पर customer call center का option रहता है जिसमें आपको वो दिखाएगा कि either you can chat with the customer care you can call the customer care or you can email them yes, so bluetooth connect करने के बाद आपको BlueSense application install करना है BlueSense application install करने के बाद open करके आपको सारा configuration उदर मिलेगा उसके बाद आपको infotainment system में car info जो है उसमें जाना है car info में चले गए उसके बाद आपको बहुत सारे options इदर मिलेंगे जिसमें एक option है adventure connect यह बहुत ही बड़िया feature है जो भी महींदरा के recent adventure होने वाले है उसकी information आपको यहां पे मिलेगा date, time और उसका जो भी registration है वो जब अगर open होगा तो आपको link देगा अगर open नहीं होगा है तो वो आपकी email address पे बाद में link बेजेगा उसके बाद option आता है eco sense yes so eco sense महींदरा का बहुत ही बड़िया एक feature है जैसे आप current trip मेरा है तो current trip के सारे calculations मुझे देगा for example अभी मेरा जो trip है वो मेरे office से मेरे गर का trip है उसमें मुझे trip का distance क्या था fuel economy वो trip के लिए मेरा क्या रहा मेरे top speed क्या थी average speed क्या रही मैंने per kilometer कितनी बार clutch press किया है और per kilometer कितनी बार brakes किये है फिर आता है trip history recent five trips जो आपने किये है वो आपको यहां पर updated रहेगा और कोई भी ट्रीप आप ओपन करके same features देख सकते हो उसके बाद आता है trip chart trip chart में आपको fuel economy top speed, average speed, ideal time, clutch, brake वगरा सब कुछ दिखाएगा for example जैसे मैं fuel economy open करता हूँ मेरी जो भी trip अभी तक रही है recent five trips तो वो मुझे इसमें दिखाएगा और क्या fuel economy रहेगी मेरी हर एक trip की क्या रही है वो इदर आपको options दिखाएगा similarly आपको top speed, idle time फिर जैसे मैं idle time पे जाता हूँ तो recent five trips में मैंने ignition चालू करके गाड़ी जो idle time पे खड़ी रखी है वो recent five trips का दिखाएगा आपको blue sense में for example गाईज आप audio controls भी application से कर सकते हो यानि अगर आप back seat में बैठे हो और audio controls control नहीं कर सकते क्यूंकि आपको पता है यह steering mounted controls है तो back seat से application में से आप control कर सकते हो देखे आप जैसे की आपको app store में जाना है sorry app store में जाना है app store में जाके blue sense app for thar डाउनलोड करना है डाउनलोड करके bluetooth connected होना चाहिए आपका iPhone का with a vehicle फिर blue sense app open करना है जैसे आपको दिख रहा है यहां पे अभी मेरा radio on है तो radio के controls दिखा रहा है for example आप यहां जाके thanks guys for watching the video अगर आपको हमारा content पसंद आया हो तो हमारा channel जरूर subscribe करना thank you करना है